हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। आज हम अपनी नई वीडियो बना रहे हैं, जो हम लोग अभी तक एरे का टॉपिक हमारा टू डायमेंशन में जो चल रहा है, उसी के प्रोग्राम को हम यहाँ पर कंटिन्यू आगे कर रहे हैं। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर matrix नाम का एक टॉपिक पढ़ा होगा और उस टॉपिक के अंदर आपको ये पढ़ाया गया होगा कि दो मैट्रिसेस को आप किस तरीके से आपस में जोड़ सकते हैं या फिर मल्टीप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या ऑपरेशन उसके साथ कर सकते हैं। आज हम यहाँ पर <coughs> मल्टीप्लिकेशन करेंगे एरे का, यानी कि तीन matrix इसके अंदर हम लोग लेंगे और दो matrix की वैल्यू को आपस में मल्टीप्लाई कराएँगे और उसके बाद जो रिज़ल्ट हमारे पास में आएगा उसके बेसिस पर हम थर्ड में उसको स्टोर करा देंगे। चलिए देखते हैं, क्वेश्चन बनता है write a program to multiply of two matrices, यानी कि दो matrix की मल्टीप्लाई करानी है। एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और हर बार ये लगभग क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए, या तो ये मल्टीप्लाई वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा या फिर सम वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, इनमें से एक क्वेश्चन पूछा जाता है <coughs> और आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से कर लेना है क्योंकि इसके आने के चांस ज़्यादा होते हैं। ये थोड़ा सा सम वाले क्वेश्चन से टफ क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है। हम बात करेंगे, <coughs> सबसे पहले हमने दो हेडर फाइल लगाई, फिर मेन मेथड बनाया, उसके बाद हमने इंटीजर ए नाम का एक थ्री इंटू थ्री matrix यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया, कॉमा लगाया, फिर बी नाम का एक थ्री इंटू थ्री का matrix हमने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया, कॉमा लगाया, सी नाम का थ्री इंटू थ्री यानी कि थ्री रो और थ्री कॉलम का एक matrix हमने यहाँ पर बनाया। हम क्या करेंगे, ए में वैल्यू डालेंगे, बी में वैल्यू डालेंगे और दोनों का मल्टीप्लाई करा के हम यहाँ पर सी में स्टोर करा देंगे। फिर हमने आई और जे नाम के यहाँ पर दो वेरिएबल लिए हैं लूप चलाने के लिए। एक तीसरा वेरिएबल हम लोग यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं के। के भी लूप चलाने का काम करेगा और इसका फ़ायदा ये होगा कि हम जब मल्टीप्लाई कराएँगे तो रो इंटू कॉलम हमारी यहाँ पर मल्टीप्लाई होती है, तो उसमें हम लोग को वैल्यू को यानी कि इंडेक्सिंग को फैच करने के लिए के की ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी। देन उसके बाद आप अपनी आउटपुट स्क्रीन को क्लियर कर लेंगे। क्लियर करने के बाद हम यहाँ पे एक प्रिंटफ नाम का एक मैसेज दिया, एंटर द एरे एलिमेंट। इसको देखते ही आपके पास परमिशन आ जाएगी कि आप अपने एरे के एलिमेंट्स को यहाँ पर स्टोर करा सकते हैं। आपको पता है यहाँ पे नाइन एलिमेंट हमारे यहाँ पे स्टोर होंगे, जैसा कि हमने पहले भी वीडियो में आपको लूप चला के दिखा रखा है। चलिए देखते हैं। Four I is equal to zero, I छोटा है थ्री से। देन हमने क्या किया, आई प्लस प्लस कर दिया, फिर दोबारा फोर लगाया, J is equal to zero, J छोटा है थ्री से, then again J plus plus हमने यहाँ पे कर दिया। फिर हमने वैल्यू को स्कैन कराया, स्कैन ब्रैकेट के अंदर परसेंटाइल डी लगा करके एंड लगाया ए आई और जे वाली पोजीशन, यानी कि ए की आई और जे वाली पोजीशन पे हमने यहाँ पे एलिमेंट स्टोर कराने हैं। चलिए देखते हैं लूप कैसे काम करेगा। सबसे पहले हमने आई में ज़ीरो डाला, यहाँ पे हमारी कंडीशन चेक हुई कि ज़ीरो छोटा है थ्री से। कंडीशन ट्रू होने पर वो जे वाली पोजीशन में पहुँचा, जे बराबर है ज़ीरो के, यानी कि जे में क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। अब कंडीशन चेक हो रही है कि ज़ीरो छोटा है थ्री से। कंडीशन चेक होने के बाद कंडीशन ट्रू हो गई, ट्रू होने के बाद वो स्कैन एफ के अंदर आ गया। उसने कहा ए की आई और जे वाली पोजीशन, आई जे वाली पोजीशन हमारी कौन सी है, ज़ीरो ज़ीरो वाली पोजीशन हमारी ये है। तो ए की वैल्यू भी ज़ीरो, ओ ए में आई की वैल्यू भी ज़ीरो है और जे की वैल्यू भी यहाँ पर हमारी ज़ीरो है। देन उसके बाद हमने उसको लूप को बढ़ाया तो जे की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई। पहले तो ज़ीरो ज़ीरो थी, यानी कि फर्स्ट वैल्यू हमने यहाँ पे इंसर्ट करा ली। उसके बाद जे में क्या किया हमने, वन कर दिया। जे में जैसे ही हमने वन किया, कंडीशन चेक करी, फिर से नीचे आया, यानी कि ज़ीरो वन वाली पोजीशन पे एलिमेंट डाल दिया। फिर जे का इंक्रीमेंट किया, फिर ज़ीरो टू वाली पोजीशन पे एलिमेंट डाल दिया। देन उसके बाद हमारा लूप यहाँ से टर्मिनेट हो गया और वो जे की वैल्यू को इंक्रीज़ कराने के लिए पहुँचा। जैसे ही उसने जे की वैल्यू को इंक्रीज़ कराया, जे की वैल्यू हो गई हमारे पास में वन। कंडीशन चेक करी, वन छोटा है थ्री से, कंडीशन हमारी ट्रू है, अंदर आ गया। जे में हमने यहाँ पे जीरो डाल दिया, जे छोटा है थ्री से, कंडीशन फिर से आ गई। अब इस बार स्कैन करने के लिए ए की आई और जे वाली पोजीशन में आई हमारे पास क्या है, इस बार वन है और जे क्या हो गया है, जीरो। अब आई तो स्टिल स्टेबल रहेगा वन तीन बार, और जे हमारा क्या करेगा, पहले जीरो के लिए चलेगा, फिर वन के लिए चलेगा, फिर टू के लिए चलेगा। तो यानी कि हमने सेकंड रो में भी एलिमेंट डाल दिया। देन उसके बाद लूप टर्मिनेट होगा, फिर से जे के पास चला जाए, आई के पास चला जाएगा। आई में हमने क्या कर दिया, टू कर दिया। फिर हमने कहा टू छोटा है थ्री से, कंडीशन चेक हो गई। देन उसके बाद वो जे में जीरो के लिए पहुंचा, फिर जीरो छोटा है थ्री से, कंडीशन चेक हुई, फिर वो स्कैन करने के लिए गया कि ए की आई और जे वाली पोजीशन, आई में इस बार क्या आ गया, टू आ गया, और जे में क्या आ गया, जीरो। यानी कि इस बार हम क्या कर रहे हैं, थर्ड वाली इंडेक्सिंग पे, मतलब थर्ड वाली रो के अंदर वैल्यू डाल रहे हैं। जीरो वन वाली पोजीशन पे वैल्यू डाल, जीरो जीरो टू जीरो वाली पोजीशन पे वैल्यू डालेंगे, फिर उसके बाद जे को बढ़ाएंगे, फिर टू वन वाली पोजीशन पे एलिमेंट डाल देंगे और फिर टू टू वाली पोजीशन पे एलिमेंट डाल देंगे। इस तरीके से आपके ए नाम के एरे के अंदर नाइन एलिमेंट यहाँ पर स्टोर हो जाएंगे। देन लूप टर्मिनेट होगा और फिर आई वाला लूप टर्मिनेट हो जाएगा। टर्मिनेट होने के बाद हम नेक्स्ट लूप पर चलेंगे। हमने यहाँ पे प्रिंटफ लिया, एक मैसेज हमने यहाँ पर डाला, enter the array element. Same procedure रहेगा जैसा कि आपने यहाँ पे बी पर अपने एलिमेंट को यहाँ पे स्टोर कराया है, सेम इसी तरीके से आप बी के एलिमेंट को यहाँ पर स्टोर कराएंगे। देखते हैं फोर में सबसे पहले हमने I is equal to zero डाल दिया, I less than three. Loop हमारा दोनों कंडीशन के लिए सेम है, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। आई में जीरो डाला, आई छोटा है थ्री से, कंडीशन चेक करी, उससे नीचे आया, उसने देखा कि जे में हमने यहाँ पे जीरो डाल दिया, फिर कंडीशन चेक हुई, जीरो छोटा है थ्री से। देन उसके बाद हम कहाँ पहुँचे, <coughs> स्कैन एफ करने के लिए पहुँचे। अब हम चेक कर रहे हैं कि बी की आई और जे वाली पोजीशन, यानी कि बी की आई में कितना है जीरो, जे में कितना है जीरो, यानी कि बी की जीरो जीरो, यानी कि फर्स्ट पोजीशन की हम बात कर रहे हैं।
तो हमने उस पर पहला एलिमेंट डाल दिया। उसके बाद क्या होगा, आई की वैल्यू तो स्टेबल रहेगी और जे की वैल्यू इंक्रीज होगी। सबसे पहले जे की वैल्यू ज़ीरो थी, उसके बाद क्या हो जाएगी इंक्रीज होने के बाद वन, तो हम जीरो वन वाली पोजीशन पे एलिमेंट डाल देंगे। उसके बाद दोबारा इंक्रीज होगी तो जीरो टू वाली पोजीशन पे हम एलिमेंट डाल देंगे। देन उसके बाद हमारा लूप टर्मिनेट हो जाएगा। फिर लूप हमारा कहाँ पहुँचेगा, आई के पास पहुँचेगा। आई में हमने इंक्रीमेंट करते ही वन कर दिया। वन करने के बाद फिर से वो जे वाले लूप पे जाएगा। जे में उसने जीरो डाल दिया, जे छोटा है थ्री से। कंडीशन चेक होने के बाद स्कैन वाले पोर्शन में जाएगा। फिर इस बार बात कर रहे हैं बी के लिए आई और जे वाली पोजीशन। आई की पोजीशन इस बार वन है और जे की पोजीशन इस बार हमारे पास जीरो है। तो वन जीरो वाली पोजीशन पे इसका मतलब हम कह रहे हैं कि भाई सेकंड वाली रो को ये हमारा डेटा फिल कर रहा है। देन उसके बाद आई की वैल्यू स्टेबल रहेगी और जे की वैल्यू जीरो से वन होगी, वन से टू हो जाएगी। तो पहले वाले वन जीरो पे एलिमेंट डाला, फिर उसके बाद वन वन पे एलिमेंट डाला, उसके बाद वन टू पे एलिमेंट डाला, फिर से लूप टर्मिनेट हो गया। देन उसके बाद फिर से वो आई के पास पहुंच गया। आई में फिर से इंक्रीमेंट हुआ, इस बार आई में हो गया टू। देन फिर जे के लिए गया, जे में फिर उसने जीरो डाल दिया, जे छोटा है थ्री से, कंडीशन चेक करी, फिर स्कैनएफ वाले पोर्शन में पहुंचा। फिर यहाँ पर बी के लिए उसने चेक किया कि आई और जे की पोजीशन, आई में कितना है फ़िलहाल, आई में हमने दे रखा है यहाँ पर टू और जे में कितना है जीरो। अब आई की वैल्यू टू स्टेबल रहेगी और जे की वैल्यू जीरो, फिर वन और फिर टू, तीन बार एग्जीक्यूट मतलब तीन बार वो इंक्रीज हो जाएगी। तो उसमें लास्ट वाली रो में हम लोगों ने यहाँ पर एलिमेंट को स्टोर करा दिया। जैसे ही वो नाइन एलिमेंट यहाँ पे स्टोर हो जाएंगे, <coughs> लूप हमारा यहाँ पर टर्मिनेट हो जाएगा जे का, और उसके बाद फिर हमारा आई का लूप भी टर्मिनेट हो जाएगा। इस तरीके से हमने यहाँ पर बी के अंदर अपने एलिमेंट को स्टोर करा लिया। अब हमारे पास क्या है कि ए नाम का एक matrix है, उसमें नाइन एलिमेंट है, और एक बी नाम का matrix यहाँ पर है, उसके अंदर नाइन एलिमेंट है। अब हम देखते हैं कि हम इसको मल्टीप्लाई कैसे कराते हैं। देखिए, आपको याद रखना है कि पहली रो का मल्टीप्लाई पहले कॉलम से होगा। कहने का मतलब है फर्स्ट, जैसे हमने ए है हमारे पास, फर्स्ट matrix ए है, तो ए का जो रो होगा वो बी के कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद जो रिजल्ट आएगा उसको जोड़ करके फिर फर्स्ट इंडेक्सिंग का सी का आपको एलिमेंट यहाँ पर मिलने वाला है। <coughs> देखिए, आपने कहा four I is equal to zero, I छोटा है थ्री से I plus plus, condition check करी, जे में जीरो डाल दिया, जे छोटा है थ्री से जे प्लस प्लस। उसके बाद सी की आई जे वाली पोजीशन पे जीरो डालते रहेंगे क्योंकि हमने उसको ऐड कराना है जिससे गार्बेज वैल्यू रीड ना कर ले। फिर फोर उसी के अंदर है, के में हमने जीरो डाल दिया, के छोटा है थ्री से के प्लस प्लस। फिर बॉडी में आए, फिर हमने स्टेटमेंट लिखा है सी की आई जे वाली पोजीशन पे क्या आ जाए, बराबर है सी की आई जे वाली पोजीशन में जो पड़ा हुआ है उसमें प्लस होता रहे, और ए की, ध्यान से सुनना, आई और के वाली पोजीशन है यहाँ पे, मल्टीप्लाई बी की के और जे वाली पोजीशन है। यही पोजीशन हमारी मल्टीप्लाई कराने में काम आने वाली है। उसके बाद हमारा लूप टर्मिनेट हो जाएगा। आइए हम अपने लूप को एग्जीक्यूट करते हैं, किस तरीके से हमारा लूप एग्जीक्यूट होगा। सबसे पहले हमने कहा आई में हमारे पास ज़ीरो है, हमने कहा आई छोटा है थ्री से, कंडीशन ट्रू है, अंदर आ गया। जे में हमने जीरो डाल दिया, जे में हमने कंडीशन चेक करी, जे छोटा है थ्री से। अब देखिए सी की आई और जे, आई और जे में क्या है, आई में जीरो है, जे में जीरो है। उन सी की जीरो जीरो इंडेक्सिंग पर क्या आ जाए, जीरो आ जाए हमारे पास। फिर हमने कहा कि फोर, के में हमारे पास जीरो है, कंडीशन चेक करी, जीरो छोटा है थ्री से, नीचे आ गया। वो कह रहा है सी की आई जे, आई जे में क्या है जीरो जीरो, सी के आई जे में क्या है जीरो जीरो, प्लस ए की आई में क्या है जीरो और के में क्या है जीरो, यानी कि जीरो जीरो इंडेक्सिंग हो गई यहाँ पर। मल्टीप्लाई करी, बी के के में क्या है जीरो और जे में क्या है जीरो, यानी कि पहली इंडेक्सिंग की मल्टीप्लाई हो रही है, जीरो जीरो की मल्टीप्लाई, जीरो जीरो वाली इंडेक्सिंग की मल्टीप्लाई हमने यहाँ पे करी, और जो भी कुछ आया उसको हमने जीरो में ऐड कर दिया, क्योंकि सी की आई जे वाली पोजीशन में क्या पड़ा हुआ है, यहाँ पर जीरो पड़ा हुआ है। ठीक है, पहला एलिमेंट सेफ हो गया। अब उसके बाद हमारा क्या बढ़ेगा, सिर्फ के बढ़ेगा। अब देखिए आप सी की आई जे वाली, आई जे में क्या पड़ा हुआ है, जीरो जीरो पड़ा हुआ है, के में कितना हो गया वन। तो देखिए कंडीशन क्या लिखी है, सी की आई जे में क्या आ जाए, जो सी के आई जे में पड़ा हुआ है, यानी कि उसमें जो भी हमने ऐड किया था वो पहले से पड़ा हुआ है, प्लस सी की आई और के वाली, आई में कितना है जीरो और के में कितना हो गया वन, यानी कि जीरो वन वाली पोजीशन, यानी कि एलिम हमारी matrix की सेकंड एलिमेंट की बात की जा रही है। और बी में के जे, के में क्या है वन और जे में क्या है जीरो, वन जीरो, यानी कि हमारे पास matrix के फोर्थ एलिमेंट कह सकते हैं, और या ये कह सकते हैं कि फर्स्ट कॉलम का सेकंड वाली वैल्यू, फर्स्ट कॉलम की, इन दोनों की मल्टीप्लाई की जा रही है। इन दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी कुछ आएगा और जो पहले फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम की मल्टीप्लाई करके आया था उसमें हम इसको यहाँ पर ऐड करा देंगे। Then यही प्रोसीजर हमारा कंटिन्यू आगे चलता रहेगा। इस प्रोसीजर को आगे कंटिन्यू करते हुए हमारी matrix का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। Then फिर के का आपका लूप टर्मिनेट हो जाएगा, फिर जे का और फिर आई का लूप टर्मिनेट होगा, आप इससे बाहर आ जाएंगे। प्रिंटफ आपने दिया, उसके बाद आपने लिखा डिस्प्ले matrix एलिमेंट, स्लैशन लगा देंगे जिससे कि कर्सर आपका यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में पहुँच जाए। फिर आपने यहाँ पे फॉर लूप लिखा, आपने कहा आई में जीरो डाल दिया, आई छोटा है थ्री से आई प्लस प्लस कर दिया, for J is equal to zero, J छोटा है थ्री से, फिर जे प्लस प्लस कर दिया, प्रिंटिंग स्टेटमेंट डाला, percentile D slash T, slash T हमने इसलिए लगाया क्योंकि जिससे हमारी जब matrix यहाँ पर प्रिंट होगी तो उसके बीच में एक एलिमेंट, दो एलिमेंट के बीच में, ठीक है जी, जो वैल्यू, जो गैप आपको देना है वो स्लैश टी से आएगा।
देन उसके बाद आपके सारे एलिमेंट यहाँ पर डिस्प्ले होंगे। फिर आप प्रिंटिंग स्टेटमेंट में जाएँगे, स्लैशन दे रखा है। स्लैशन का आप भली बात ही जानते हैं कि नेक्स्ट लाइन में आपके एलिमेंट को ले जाने का काम करेगा। इस तरीके से आपके सारे मल्टीप्लाई का जो रिजल्ट आया है वो सी के अंदर था, तो आपने यहाँ पे क्या किया, सी के सारे एलिमेंट्स को डिस्प्ले करवा दिया और आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। इसको आपको, ये जो क्वेश्चन है आपको इसको एक तो एग्जीक्यूट करके देख लेना है। एग्जीक्यूट करने के बाद जो भी इसका आउटपुट आएगा अच्छे से आप लोग अपनी नोटबुक में उसको नोट कर लेंगे, ठीक है। इसके लिए ये मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्ज़ाम में ये कई बार पूछा गया है, ज़्यादातर यही क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा जाता है और लॉन्ग क्वेश्चन में ये आएगा, ठीक है, बड़े नंबर में आएगा ये। इसको आप अच्छे से एक बार बहुत अच्छे से इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.